Good morning students. I hope you all are fit and fine. Today I will write a story to you. The story is Pyaasa Kauwa. So let's start. एक कववा था, उसे बहुत प्यास लगी थी. पानी की खोच में इधर उधर घूम रहा था. मगर उसे पानी कहीं नहीं दिखाई दिया. घूमते घूमते उसे दूर से घर दिखाई दिया. वे घर की चट पे जा बैठा और पानी की तलाश करने लगा. तब ही उसे एक घड़ा दिखाई दिया. घड़े में पानी तो था, लेकिन पानी बहुत थोड़ा था. अब वे सोचने लगा मैं पानी कैसे पियूँगा? तो उसने तरकीब सोची कि मैं घड़े में कुछ कंकड डालता हूँ जिससे पानी उपर आ जाएगा. तो उसने एक एक कंकड उठाए और वे कंकड को घड़े में डालने लगा. अब जब वो कंकड डालने लगा घड़े में तो पानी क्या किया? हाँ, तो पानी धीरे धीरे उपर आने लगा. उसने देखा, अरे वाँ, पानी तो धीरे धीरे उपर आ रहा है. अब उसने और कंकड डाले तो पानी भी कुल उपर आ गया. और उसने अपनी प्यास बुजाई और वह खुश हो गया तो इससे हमें क्या शिक्षा मिली बुद्धी से आप सब कुछ पा सकते हैं जब आप भी मुसीबत में हो तो आप भी अपनी बुद्धी का यूज करें Thank you everyone, thank you for your attention